मैं Amit Gautam sir BA second semester की इकोनॉमिक्स की फिफ्थ CLASS लेके आया हूँ। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, अट्ठारह सौ नब्बे, अर्थशास्त्र के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स किसकी रचना है? ए एडम स्मिथ की, बी रॉबिन्स की, सी मार्शल की, डी कौटिल्य की। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी मार्शल की। प्रश्न नंबर दो देखते हैं। प्रश्न नंबर दो, अर्थशास्त्र कल्याण संबंधी परिभाषा किसने दी? Option A Adam Smith, option B Robbins, option C Marshall, option D Kautilya. तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी मार्शल। प्रश्न संख्या तीन को देखते हैं। रॉबिन्स किस देश के अर्थशास्त्री थे? यानी कि रॉबिन्स किस देश के रहने वाले थे? रॉबिन्स किस देश के अर्थशास्त्री थे? ऑप्शन ए ब्रिटेन के, ऑप्शन बी अमेरिका के, ऑप्शन सी रूस के, ऑप्शन डी फ्रांस के। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए रॉबिन्स जो है, रॉबिन्स जो है ब्रिटेन के रहने वाले अर्थशास्त्री थे। प्रश्न नंबर चार, अर्थशास्त्र को दुर्लभता का सिद्धांत माना है। अर्थशास्त्र को दुर्लभता का सिद्धांत माना है। ऑप्शन ए एडम स्मिथ ने, ऑप्शन बी रॉबिन्स ने, ऑप्शन सी मार्शल ने, ऑप्शन डी कौटिल्य ने। इसका आंसर तो सभी को पता होगा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी रॉबिन्स ने अर्थशास्त्र को दुर्लभता का दुर्लभता का सिद्धांत दिया है या माना है। प्रश्न नंबर पाँच, आधुनिक अर्थशास्त्री सैमुअल्सन ने अर्थशास्त्र को क्या कहकर पुकारा है? ए विकास का शास्त्र, बी धन का विज्ञान, सी दुर्लभता का सिद्धांत, डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा विकास का शास्त्र। सैमुअल्सन ने अर्थशास्त्र को कहकर पुकारा है। प्रश्न संख्या छः, अर्थशास्त्र के पिता कौन है? इसके बारे में तो सभी जानते होंगे, ये प्रश्न तो सभी को पता होगा, इसके अर्थशास्त्र के पिता किसे कहा जाता है। ऑप्शन ए एडम स्मिथ को, ऑप्शन बी रॉबिन्स को, ऑप्शन सी मार्शल को, ऑप्शन डी कौटिल्य को। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए एडम स्मिथ को।
प्रश्न नंबर सात, अर्थशास्त्र के प्रकार है। अर्थशास्त्र के प्रकार है। ऑप्शन ए व्यष्टि अर्थशास्त्र, ऑप्शन बी समष्टि अर्थशास्त्र, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी ए व ए तथा बी दोनों अर्थशास्त्र के प्रकार है। समष्टि अर्थशास्त्र के पिता कौन है? Option A professor Keynes, option B professor Marshall, option C Robbins, option D Adam Smith. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए कीन्स। प्रश्न नंबर नौ, अर्थव्यवस्था के प्रकार है। अर्थव्यवस्था के प्रकार है। ऑप्शन ए खुली और बंद अर्थव्यवस्था, ऑप्शन बी विकसित और विकासशील अर्थव्यवस्था, ऑप्शन सी पूंजीवादी और मिश्रित अर्थव्यवस्था, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सब अर्थव्यवस्था के प्रकार है। प्रश्न नंबर दस, राष्ट्रीय आय की पहली श्रृंखला में अर्थशास्त्र को कितने क्षेत्रों में विभाजित किया है? ऑप्शन ए तेरह भागों में, ऑप्शन बी पंद्रह में, ऑप्शन सी इक्कीस में, ऑप्शन डी सत्रह में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए तेरह भागों में। प्रश्न नंबर ग्यारह, राजकोषीय नीति के उद्देश्य है। राजकोषीय नीति के उद्देश्य है। ऑप्शन ए संसाधनों की गतिशीलता, ऑप्शन बी सामाजिक न्याय, ऑप्शन सी पूर्ण रोजगार सृजन, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। प्रश्न नंबर बारह, राजकोषीय नीति के उपकरण नहीं है। राजकोषीय नीति के उपकरण नहीं है। कर, ऑप्शन ए कर व कराधान, ऑप्शन बी सार्वजनिक व्यय, ऑप्शन सी सार्वजनिक ऋण, ऑप्शन डी मूल्य स्थिरता। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी मूल्य स्थिरता। प्रश्न नंबर तेरह, राष्ट्रीय आय माप का अनुमान दादा भाई नौरोजी द्वारा पर, प्रकाशित किया गया। ऑप्शन ए अठारह सौ अड़सठ में, ऑप्शन बी अठारह सौ बावन में, ऑप्शन सी अठारह सौ छियासठ में, ऑप्शन डी अठारह सौ बानवे में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा अठारह सौ अड़सठ में।
प्रश्न नंबर संख्या तेरह, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन ए बीस मई उन्नीस सौ तिरपन को, ऑप्शन बी सात मई उन्नीस सौ छप्पन को, ऑप्शन सी दो मई उन्नीस सौ इक्यावन को, ऑप्शन डी ग्यारह मई उन्नीस सौ तैंतालीस को। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी दो मई उन्नीस सौ इक्यावन को। प्रश्न नंबर पंद्रह, वर्तमान में मानव विकास सूचकांक में भारत का स्थान है। वर्तमान में मानव विकास सूचकांक में भारत का स्थान है। ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनतीसवा, option B sorry option A एक सौ उनतीसवा, ऑप्शन बी एक सौ बत्तीसवा, ऑप्शन सी एक सौ चौंतीसवा, ऑप्शन डी एक सौ इकतीसवा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एक सौ बत्तीसवा। प्रश्न नंबर सोलह, प्रथम पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई थी? इसका तो सभी को आंसर पता होगा, बड़ा इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन ए उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छप्पन में, ऑप्शन डी सी उन्नीस सौ पचास में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्यावन में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रथम पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की गई थी। प्रश्न नंबर सत्रह, प्राथमिक क्षेत्र किसे कहा जाता है? ए कृषि क्षेत्र को, बी सेवा क्षेत्र को, सी औद्योगिक क्षेत्र को, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए कृषि क्षेत्र को। प्रश्न नंबर ग्यारह सॉरी अट्ठारह, भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है। भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है। ऑप्शन ए एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक, ऑप्शन बी एक अप्रैल से तीस जून तक, ऑप्शन सी एक सितंबर से इकतीस अगस्त तक, ऑप्शन डी एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक। प्रश्न नंबर उन्नीस, राष्ट्रीय ग्रामीण रोज राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना किस महापुरुष के नाम पर है? Option A Pandit Jawaharlal Nehru, option B Rajiv Gandhi, option C Mahatma Gandhi, option D Indira Gandhi. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी महात्मा गांधी।
प्रश्न नंबर बीस, भारत में वैश्वीकरण की शुरुआत कब हुई? ए उन्नीस सौ अट्ठासी में, बी उन्नीस सौ बानवे में, सी उन्नीस सौ छियासी में, डी उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्यानवे में वैश्वीकरण की शुरुआत हुई थी। प्रश्न नंबर उन्नीस, सॉरी इक्कीस, उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है पंद्रह मार्च को, ऑप्शन बी पाँच मार्च को, ऑप्शन सी बीस मार्च को, ऑप्शन डी एक मार्च को। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए पंद्रह मार्च को उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। प्रश्न नंबर बाईस, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए चौबीस दिसंबर, ऑप्शन बी एक मार्च, ऑप्शन सी दस अप्रैल, ऑप्शन डी पाँच जून। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए चौबीस दिसंबर को भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। प्रश्न नंबर तेईस, निम्न में से भोज्य पदार्थ शुद्धता की गारंटी देता है? Hallmark, option A hallmark, option B Agmark, option C Bullmark, option D I S I mark. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी एगमार्क। प्रश्न नंबर चौबीस, राज्य स्तरीय राज्य स्तरीय मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य है? Option A Gujarat, option B Uttar Pradesh, option C Kerala, option D Madhya Pradesh. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी मध्य प्रदेश राज्य स्तर मानव विकास सूचकांक जारी करने वाला प्रथम राज्य है। प्रश्न नंबर पच्चीस, किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? ऑप्शन ए महाराष्ट्र की, ऑप्शन बी गुजरात की, ऑप्शन सी गोवा की, ऑप्शन डी कर्नाटक की। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी गोवा की। साक्षरता दर भी सबसे अधिक गोवा में ही है। प्रश्न नंबर छब्बीस, भारत की राष्ट्रीय आय की गणना में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए आय विधि का, ऑप्शन बी उत्पत्ति गणना विधि का, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों का, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों का प्रयोग किया जाता है।
प्रश्न नंबर सत्ताईस, निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है? ऑप्शन ए मूल्य का मापन करना, ऑप्शन बी मूल्य का संचय करना, ऑप्शन सी मूल्य का ह्रास, मूल्य का हस्तांतरण, ऑप्शन डी मूल्य का स्थिरीकरण, स्थितिकरण। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी मूल्य का स्थितिकरण। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा का चलना कहलाता है। ऑप्शन ए विमुद्रीकरण, ऑप्शन बी अवमूल्यन, ऑप्शन सी मुद्रा संकुचन, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए विमुद्रीकरण। प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर उनतीस, स्टैगफ्लेशन स्थित है गतिरोध और मंदी। ऑप्शन ए गतिरोध और मंदी की, ऑप्शन बी गतिरोध मुद्रास्फीति की, ऑप्शन सी गतिरोध और अवस्फीति की, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी गतिरोध और मुद्रा स्फूर्ति की, स्फीति की। प्रश्न नंबर तीस, मोडवेट संबंधित है। मोडवेट संबंधित है। ऑप्शन ए उत्पादन कर से, ऑप्शन बी मूल्यवर्धित कर से, ऑप्शन सी आयकर से, ऑप्शन डी धन कर से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी मूल्यवर्धित कर से। प्रश्न नंबर इकतीस, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्रिया में कम से कम कितने देशों का होना अनिवार्य है? यानी कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्रिया में कम से कम कितने देशों का होना अनिवार्य है? ऑप्शन ए चार देशों का, ऑप्शन बी दो देशों का, ऑप्शन सी तीन देशों का, ऑप्शन डी पाँच देशों का। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी दो देशों का। लेन देन दो देशों के बीच में होता है क्रय विक्रय। प्रश्न नंबर बत्तीस, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई? ए उन्नीस सौ सत्तानवे में, बी उन्नीस सौ बानवे में, सी उन्नीस सौ अट्ठानवे में, डी उन्नीस सौ पचानवे में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचानवे में डब्ल्यू टी ओ की स्थापना हुई है। प्रश्न संख्या तैंतीस, गैट की स्थापना कब हुई? एक नवंबर सॉरी नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस, बी जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, सी दिसंबर दिसंबर उन्नीस सौ बावन, डी उन्नीस सौ अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, जनवरी 1948 में गेट की स्थापना हुई थी। प्रश्न नंबर चौंतीस, अल्प विकसित देशों के आर्थिक विकास की मुख्य बाधा है। ऑप्शन ए बाजार की अपूर्णताएं, ऑप्शन बी निर्धनता का दुष्चक्र, ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय शक्तियाँ, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। प्रश्न नंबर पैंतीस, गेट गेट की स्थापना के समय संख्या थी, यानी कि गेट की जब स्थापना हुई थी उस समय इसकी संख्या, सदस्यों की संख्या कितनी थी? ऑप्शन ए सत्ताईस, ऑप्शन बी चालीस, ऑप्शन सी तेईस, ऑप्शन डी तैतालीस। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। उस समय जब गेट की स्थापना हुई थी तेईस सदस्य थे इसमें। प्रश्न नंबर छत्तीस, मानवीय पूंजी निर्माण में कौन कौन से तत्व सम्मिलित है? ऑप्शन ए शिक्षा, ऑप्शन बी स्वास्थ्य, ऑप्शन डी सामाजिक क्षेत्रों का व्यय, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। प्रश्न नंबर सैंतीस, अनिवार्य वस्तुएं अधिनियम कब पारित हुआ? ऑप्शन ए 1955 में, ऑप्शन बी 1932 में, ऑप्शन सी 1961 में, ऑप्शन डी 1970 में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए 1955 में। प्रश्न नंबर अड़तीस, कृषि आयकर राजस्व किस सरकार को प्राप्त होता है? ए राज्य सरकार को, बी केंद्र सरकार को, सी ए तथा बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए राज्य सरकार को कृषि आय राजस्व प्राप्त होता है। प्रश्न नंबर उनतालीस, योजना आयोग की स्थापना कब हुई? योजना आयोग की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए उन्नीस सौ सैंतालीस में, ऑप्शन बी 1950 में, ऑप्शन सी 1956 में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ बावन में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 1950 में।
प्रश्न नंबर चालीस, कीन्स के अनुसार अति उत्पादन और बेरोजगारी का मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन ए बचत में कमी, ऑप्शन बी विनियोग में कमी, ऑप्शन सी कुल मांग में कमी, ऑप्शन डी कुल योग में वृद्धि। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए बचत में कमी। प्रश्न नंबर इकतालीस, किसी राष्ट्र के आर्थिक कल्याण की दृष्टि से कौन सा बाजार सर्वोत्तम है? ऑप्शन ए एकाधिकार, ऑप्शन बी अल्पाधिकार, ऑप्शन सी पूर्ण प्रतियोगिता, ऑप्शन डी एकाधि एकाधि एकाधिकारी प्रतियोगिता। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी अल्पाधिकार। प्रश्न नंबर बयालीस, नवीन कल्याणवादी नवीन कल्याणवादी अर्थशास्त्र के जन्मदाता कौन है? Option A Pigou, option B Pareto, option C Fisher, option D Phillips. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी परेटो। प्रश्न नंबर तैंतालीस, अर्थशास्त्र में ग्रेशम का नियम किससे संबंधित है? अर्थशास्त्र में ग्रेशम का नियम किससे संबंधित है? ऑप्शन ए मुद्रा संचालन से, ऑप्शन बी मांग की पूर्ति से, ऑप्शन सी उपभोग और आपूर्ति से, ऑप्शन डी माल और सेवाओं का वितरण से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए मुद्रा संचालन से। प्रश्न नंबर चवालीस, भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की संकल्पना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? ऑप्शन ए लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा, ऑप्शन बी पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा, ऑप्शन सी इंदिरा गांधी द्वारा, ऑप्शन डी लाल बहादुर शास्त्री द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा। प्रश्न नंबर पैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है? ऑप्शन ए करारोपण, ऑप्शन बी सार्वजनिक व्यय, ऑप्शन सी ब्याज दर, ऑप्शन डी सार्वजनिक ऋण। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी सार्वजनिक ऋण।
प्रश्न नंबर चालीस, निम्नलिखित में से किसे उत्पत्ति का साधन नहीं माना जाता है? ऑप्शन ए पानी को, ऑप्शन बी पूंजी को, ऑप्शन सी श्रम को, ऑप्शन डी भूमि को। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए पानी को। प्रश्न नंबर सैंतालीस, हवाला क्या है? ऑप्शन ए कर अपवचन, ऑप्शन बी किसी विषय की पूर्ण जानकारी, ऑप्शन सी शेयर बाजार में अवैध लेन देन, ऑप्शन डी विदेशी मुद्रा विनिमय का अवैध कारोबार। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, हवाला जो है विदेशी मुद्रा विनिमय का अवैध कारोबार है। प्रश्न नंबर अड़तालीस, कीन्स के अनुसार उत्पत्ति के साधनों की पूर्ति होती है। ऑप्शन ए बेलोचदार, ऑप्शन बी लोचदार, ऑप्शन सी अत्यधिक लोचदार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए बेलोचदार। प्रश्न नंबर उनतालीस, प्रशुल्क का क्या मतलब है? ऑप्शन ए देश के अंदर लगाए गए करों से, ऑप्शन बी वस्तु पर लगाए गए आयातों से, ऑप्शन सी विदेशियों से वसूले विदेशियों से वसूल किए गए करों से, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वस्तुओं पर लगाए गए आयात करों से। प्रश्न नंबर पचास, एगमार्क एक्ट भारत में कब लागू किया गया था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ सैंतीस में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ तैंतालीस में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ चवालीस में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ बावन में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ सैंतीस में। प्रश्न नंबर इक्यावन, जीडीपी के आधार पर भारत का स्थान है। ऑप्शन ए पांचवा, ऑप्शन बी तीसरा, ऑप्शन सी सातवां, ऑप्शन डी तेरहवा। तो इसका करेक्ट आंसर हो ऑप्शन सी सातवां।
प्रश्न नंबर बावन, निम्न में कौन से देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? निम्न में कौन से देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? ऑप्शन ए अमेरिका में, ऑप्शन बी भारत में, ऑप्शन सी चीन में, ऑप्शन डी रूस में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। इसका तो आंसर आप सभी को पता होना चाहिए था। प्रश्न नंबर तिरपन, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए। ऑप्शन ए मुद्रा की छपाई, ऑप्शन बी पुराने मुद्रा नोट का बदलना, ऑप्शन सॉरी निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए। नंबर वन मुद्रा की छपाई, नंबर टू पुराने मुद्रा नोटों का बदलना, नंबर थ्री मुद्रा वितरण। तो बताइए इनमें से क्या मुद्रा वितरण के कार्य है? ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी ए और दो सही है, ऑप्शन सी केवल ए व केवल दो व तीन सही है, ऑप्शन डी या ये सभी सही है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। प्रश्न नंबर चौवन, ब्याज रसीदें और लाभांश सरकार के राजस्व की किस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? ऑप्शन ए कर राजस्व के अंतर्गत, ऑप्शन बी गैर कर राजस्व के, ऑप्शन सी ये दोनों यानी कि ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी गैर कर राजस्व। प्रश्न नंबर पचपन, शिक्षित बेरोजगारी के लिए कौन सा कारण कारक जिम्मेदार है? शिक्षित बेरोजगारी के लिए कौन सा कारक जिम्मेदार है? ऑप्शन ए असंगठित कृषि, ऑप्शन बी दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली, ऑप्शन सी कृषि का परंपरागत तरीका, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी।
दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली। प्रश्न नंबर छप्पन, लाफर वक्र किससे संबंधित है? ऑप्शन ए मूल्य और मांग से, ऑप्शन बी लागत और पूर्ति से, ऑप्शन सी कर दर और मूल्य से, ऑप्शन डी कर दर और कर आगत से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी लागत और पूर्ति से। प्रश्न नंबर सत्तावन, भारत में मौद्रिक सुधार किस नई औद्योगिक नीति द्वारा लाई गई? ऑप्शन ए चौबीस जुलाई उन्नीस सौ नवासी को, ऑप्शन बी चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को, ऑप्शन सी चौबीस जुलाई उन्नीस सौ पचानवे को, ऑप्शन डी चौबीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी चौबीस जुलाई उन्नीस सौ पचानवे को। प्रश्न नंबर अट्ठावन, मांग के निर्माण के लिए क्या आवश्यक है? ऑप्शन ए आय, ऑप्शन बी आयात, ऑप्शन सी उत्पादन, ऑप्शन डी कीमत। तो इसका करेक्ट आंसर हो ऑप्शन डी कीमत। प्रश्न नंबर उनसठ, अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है किसने कहा था? ये इतनी इजी क्वेश्चन है, इसको तो सभी को पता होना चाहिए। अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है, यह किसने कहा था, यानी कि किसने कहा था? ऑप्शन ए माल्थस ने, ऑप्शन बी मार्शल ने, ऑप्शन सी एडम स्मिथ ने, ऑप्शन डी रिकार्डो ने। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी एडम स्मिथ ने अर्थशास्त्र को धन का विज्ञान कहा था। प्रश्न नंबर साठ, हमारे देश में किस मुद्रा को हमारे देश में किस मुद्रा को वैधानिक मान्यता प्राप्त है? ऑप्शन ए वस्तु मुद्रा, ऑप्शन बी साख मुद्रा, ऑप्शन सी पत्र मुद्रा, ऑप्शन डी चेक मुद्रा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी पत्र मुद्रा। प्रश्न नंबर इकसठ, निम्नलिखित में से कौन विधि ग्राह्य मुद्रा है? निम्नलिखित में से कौन विधि ग्राह्य मुद्रा है? ऑप्शन ए दस रुपये का note, option B cheque, option C draft draft, option D इनमें से सभी, यानी कि ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर है ए दस रुपये का नोट।
प्रश्न नंबर बासठ, आजकल मुद्रा का कौन सा रूप अधिक प्रचलन में है? ऑप्शन ए धात्विक मुद्रा, ऑप्शन बी पत्र मुद्रा, ऑप्शन सी सिक्के, ऑप्शन डी इनमें से सभी, यानी कि ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी पत्र मुद्रा। प्रश्न नंबर तिरसठ, निम्न में से इनमें से सॉरी प्रश्न नंबर तिरसठ, इनमें से कौन मुद्रा के इनमें से कौन मुद्रा के कार्य नहीं है? ऑप्शन ए माध्यम, ऑप्शन बी मापन, ऑप्शन सी भुगतान, ऑप्शन डी लेखन एवं संपादन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी लेखन एवं संपादन। प्रश्न नंबर चौंसठ, किस धातु का मुद्रा के रूप में सर्वाधिक प्रयोग हुआ है? ऑप्शन ए लोहे का, ऑप्शन बी तांबे का, ऑप्शन सी पीतल का, ऑप्शन डी चांदी और सोने का। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी सोने और चांदी का सबसे अधिक मुद्रा के रूप में प्रयोग हुआ है। प्रश्न नंबर पैंसठ, किसने कहा था कि कर्ज जमा की संतान है? किसने कहा था कि कर्ज जमा की संतान है और जमा कर्ज की संतान है? एक बार फिर देखिए, किसने कहा था कि कर्ज जमा की संतान है और जमा कर्ज की संतान है? ऑप्शन ए कीन्स ने, ऑप्शन बी मार्शल ने, option D sorry C Pigou ने, ऑप्शन डी क्राउथर ने। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए प्रोफेसर कीन्स ने कहा था। प्रश्न नंबर छियासठ, भारत में राष्ट्रीय आय को मापने के लिए प्रयोग किए जाने वाला आधार वर्ष है। ऑप्शन ए वर्ष 2000 से 2001, ऑप्शन बी वर्ष 2001 से 2002, ऑप्शन सी वर्ष 2011 से 2012, ऑप्शन डी 2005 से वर्ष 2005 से 2007। तो इसका करेक्ट आंसर होगा आंसर सी 2011 से 2012। प्रश्न नंबर सड़सठ, अर्थव्यवस्था से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन ए किसी देश की किसी देश की समस्त संपत्ति, ऑप्शन बी करों से प्राप्त आय, ऑप्शन सी देश की समस्त आर्थिक गतिविधियों का समन्वय, ऑप्शन डी देश का बजट। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी देश की समस्त आर्थिक गतिविधियों का समन्वय।
प्रश्न नंबर अड़सठ, शुद्ध घरेलू उत्पाद एनडीपी प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन ए सकल घरेलू उत्पाद में मूल्यह्रास जोड़कर, ऑप्शन बी सकल राष्ट्रीय उत्पाद में मूल्यह्रास घटाकर, ऑप्शन सी सकल घरेलू उत्पाद में मूल्यह्रास घटाकर, ऑप्शन डी सकल राष्ट्रीय उत्पाद में मूल्यह्रास जोड़कर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, सकल घरेलू उत्पाद में मूल्यह्रास घटाकर। प्रश्न नंबर उनसठ उनहत्तर, ऐसी मुद्रा जिसमें शीघ्र पलायन कर जाने की प्रवृत्ति हो उसे क्या कहते हैं? Hot money, option B soft money, option C hard money, option D token money. एक बार फिर सुनिए, ऐसी मुद्रा जिसे शीघ्र पलायन कर जाने की प्रवृत्ति हो उसे क्या कहते हैं? Option A hot money, option B soft money, option C hard money, option D token money. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए हॉट मनी बोलते हैं ऐसी मुद्रा को। प्रश्न नंबर सत्तर, मुद्रास्फीति उत्पन्न होती है जब समग्र आपूर्ति ऑप्शन ए समग्र मांग से अधिक हो, ऑप्शन बी समग्र मांग से कम हो, ऑप्शन डी समग्र मांग के बराबर हो, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी समग्र मांग से कम हो। प्रश्न नंबर इकहत्तर, अपस्फीति एक स्थिति है जिसमें ऑप्शन ए मुद्रा का मूल्य कम होता है, ऑप्शन बी वस्तु का मूल्य बढ़ता है, ऑप्शन सी मुद्रा का मूल्य बढ़ता है, ऑप्शन डी मूल्य स्तर स्थिर रहता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी मुद्रा का मूल्य बढ़ता है। प्रश्न नंबर बहत्तर, सकल राष्ट्रीय उत्पाद में श्रम की भागीदारी कम होने का कारण है। ऑप्शन ए मजदूर की तुलना में कीमत कम है, मजदूर की तुलना में कीमतें कम है, ऑप्शन बी कीमत की तुलना में लाभ कम है, ऑप्शन सी लाभ की तुलना में कीमतें कम है, ऑप्शन डी कीमतों की तुलना में मजदूरी कम है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी कीमतों की तुलना में मजदूरी कम है। प्रश्न नंबर तिहत्तर, निम्नलिखित में से लोरेंज वक्र क्या दर्शाता है? ऑप्शन ए रोजगार को, ऑप्शन बी मुद्रास्फीति को, ऑप्शन सी अपस्फीति को, ऑप्शन डी आय वितरण को। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी आय वितरण को।
निम्नलिखित में से कौन सा कर प्रत्यक्ष कर है? निम्नलिखित में से कौन सा कर प्रत्यक्ष कर है? तो इसका correct answer, sorry, option A विक्रय कर, ऑप्शन बी उत्पादन कर, ऑप्शन सी धन कर, ऑप्शन डी मनोरंजन कर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी धन कर। प्रश्न नंबर पिछहत्तर, भारत में, भारत के किस राज्य की जीडीपी सबसे अधिक है? भारत के किस राज्य की जीडीपी सबसे अधिक है? ये ये प्रश्न दोबारा से रिपीट हो गया, इसका आंसर आप सभी को पता है। भारत के किस राज्य की जीडीपी सबसे अधिक है? ए गुजरात की, बी गोवा की, सी महाराष्ट्र की, डी हरियाणा की। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी महाराष्ट्र की। धन्यवाद।